करेंगे reset में चले जाएं तो आपको क्योंकि 2 reset चाहिए हम भोग्णे क्योंकि आपको counter down 0 को भी reset करना है counter down 1 को भी करना है तो मैंने 2 reset यहां से ले लीजे इस तरीके से बैने यह रेशेट लिए देन अभी इसको फिर से execute कर out करके देख लिएग कि आपको clear हो जाएगा के counter हम कैसे use कर तो अभी मैंने क्या क्यानि 써ते हैं तो अब बनी पांटर फिस नंबर या यानि 5 प्री जाएगा में प्री jul नंबर की पलस आएगे तो मेरा क्या हो जाएंगे काउंटर दौनों रिशेट हो जाएगे तो भी देखिए दौनों काउंटर हमारे जीरो पर है क्योंकि एकुमिलेटर ज्यादा है प्रिशेट से दौनों ड़न बेटा अन है और डी टू एंसी सेक्षण मेरा क्या आउटपू यह माईन से दाएंगे तो से माईनस धो जाएंगे तो गया ही दिखेंग एखिए अनड़ देखतर धे लिसमें केऊंटर हमानुद रिख़ितल पर खुशू कि अउलनन चाहरा यह मक्या तो यह भी होग और यह मालम सब्सक्रण की यह तेखेंगे कर से यह दिखेंगे यह माइनस 6 पर counter number 1 चला जाएगा और यहाँ पर भी डर लो होगी और एसे इस्सेक्षन की वैएसे यहाँ पर क्या होगा यह reset हो जाएगा देखिए तो reset होने पर आपने देखा यहाँ पर यह माइनस 1 पर चला गया अगर आपको याद हो counter अपकी वीडियो में मैंने बताया था कि जब मैं 6 नंबर की pulse दे रहा हूं तो reset तो हो जाता है उसे क्या होगा मेरा counter reset हो जाएगा और reset होने का मतलब का है सीरे counter 0 पर चला जाएगा नाकि वो minus 1 पर तो क्यों होता है कि जब आप reset करने के लिए pulse देते हैं तो उसमें counter 0 पर चला जाता है लेकिन जैसे उस पल्स को release करते हैं तो काउंटर क्या करता है उस पल्स को count कर लेता है तो अगर आप यहां पर nc instruction यूज करते हैं तो इसका यूज करने से क्या होगा काउंटर सीरे 0 पर चला जाएगा ना कि वह माइनस वन पर जाएगा देखिए मैं फिर से सुरू कर रहा हूं यहां पर पहली पर जैसी मैंने दिया तो यहां से अगें फिर से आपको force enable करना पड़ेगा जैसी पर पहली दी तो दोनों काउंटर ने वन माइनस वन काउंट किया सेकेंड पर देंगे तो यहां से देखिए दोनों काउंटर माइनस टू पर चले गए थर्ड पर जैसी जाएंगे तो माइनस 3 और माइनस 4 पर जैसी आप जाएंगे तो अभी भी देखेंगे दोनों काउंटर माइनस 4 पर है जैसे ही माइनस 5 अगली 5 पर जाएगी तो यह का तो कॉंटर दौनों मेरे क्या हो गए सीथे 0 पे चले गए या अगर आप यहां पर यूज नहीं करते तो ये काउंटर बाइनस पर जा रहे थे लेकिन यह यूज करने से क्या फायदा घ्या काउंटर सीथे फिरी बह गिन से 0 पर चले गए इस तरीके से हम काकाउंटर दाउन काउंटर आप का जो परफच होता है वह किंक्रिमेंटल पर्सट करने की लिएepende काउंटर मतलब क्या होता है कि सकते हैं कि मैं भी जासे कि शुआ हूं कि जिसे के वक्त oversee मीजिएमर और आप चाहते हैं कि एकुत ul सल्ड़ के लिए बाहर निकल गए उनको निए काउंट करने के लिए embracing उफ आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा आगे और यह की लगातर मेरे चैनल को यह through करने को स्टें मेरे वीडियो को लाइक कररें सब्सक्राइब को लगातर फॉलो करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना बुले जिससे की जो भी वीडियो अप्लोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन लिलता रहे है तो थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो